36 गड़ के बलरामपुर में बाधित बिजली आपूर्ती ग्रामीडों के लिए खासा परिशानी बन रही है लाइट नहीं होने से ग्रामीड परिशान दिख रहे हैं आलम यह है कि ग्रामीड विद्यूत विभाग वाट्रफ नगर के चक्कर काटने को मजबूर है दरसल पूरा मामला बलरामपुर जिले के विकास खंड वाट्रफ नगर के अंतरगत ग्राम पंचायत चवरसरई का है सरकार विद्यूत विभाग के लिए सालाना हजारों करोड रुपे खर्च करती है वही दूसरी तरफ आज भी ग्रामीन अंधकार में जीने को मजबूर है लेकिन विद्यूत विभाग के अधिकारी चुपी साधे हुए बैठे है महला तेंदू डान निवासी गोपी कुश्वाः पिछले पांच महीनों से लाइट के लिए दर्दर की ठोकरे खा रहे है नहीं विद्यूत विभाग के द्वारा उनको नया कनेक्षन दिया जा रहा है और नहीं किसी प्रकार की कोई सुविधा दी जा रही है विद्युत विभाग के अधिकारियों के द्वारा नए कनेक्शन के नाम पर आश्वासन पर आश्वासन दिया जा रहा है इस समस्या पर उचस्तरी अधिकारियों के द्वारा कब तक ग्रामीनों की समस्या का हल किया जाता है देखने वाली बात होगी बलरामपुर से समवाद दाता अजय कुश्वाह की रिपोर्ट कॉन बोलता है कि आज आउंगा तकाल आउंगा इसे करते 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 तीन महिना गुजार दिये उनके दोरा अस्वासन पर अस्वासन दिया जा रहा है लिकिन लोगा नहीं रहे हैं अडैयर इसे ही लीटे परेपाने के लिए बेल आइकन को सलिक कर हमाने चैनल को लृईज शेर और सबस्क्राइब करें आँजाब झाल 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 झाल